Shri Ram Janmabhoomi Teerth Kshetra trust कार्यालय के प्रभारी प्रकाश गुप्ता जी हमारे साथ। प्रकाश जी, अभी आपने देखा इस रास्ते से प्रभु श्री राम की जो मूर्ति है वो गई। आप तो कई सालों से देख रहे हैं सब कुछ, आपके लिए आज का क्षण जो अभी गुजरा है वो कितना भावुक करने वाला है?
देखिए, ये क्षण जो है इसकी प्रतीक्षा तो बरसों से भारत के लोग कर रहे थे और आज ये पूरा हो रहा है, तो निश्चित है हम लोग भावविह्वल हैं इस समय और कुछ कह नहीं सकते हैं। आज पूर्ण व्यवस्था हो रही है, प्रथम प्रवेश प्रभु का हो गया है। अब बाकी प्रक्रिया जो हमारी पूजा पद्धति की है वो विधि अनुसार बराबर चलेगी और 22 को हमारे प्रधान जी आके समापन करेंगे।
कितने लोगों ने अपने प्राणों की आहुति दी, खून कितने लोगों ने बहाया और आंसू तो न जाने कितने बहे, और कुछ आंसू तो प्रकाश जी के आप देखिए आंखों में बात करते करते आ गए, आवाज भरभरा गई, वो मैं महसूस कर सकता हूँ, करोड़ों लोग जो देखेंगे वो भी महसूस कर सकते हैं।
देखिए, ज्ञात तो कुछ ही लोग हैं और अज्ञात कितने लोगों ने इसमें आहुति दिया होगा उसको कोई नहीं जानता। कितने लोग इसके पीछे कब से संघर्ष करते रहे इसका कोई इतिहास ही नहीं है।
तो ये जो तस्वीर गई ये कितनी ऐतिहासिक है, आप जरा बताइए, क्योंकि आप तो अनुभवी भी हैं।
भाई तस्वीर नहीं, इसकी तो भगवान की प्रतिमा गई है अपने स्थान पर जाने के लिए, जिसके लिए संघर्ष करते करते आज ये सौभाग्य मिला है कि अब शुरुआत हो गई है और 22 तारीख तक हमारी व्यवस्था पूरी जो है विधान के अनुसार पूजा की पूर्ण हो जाएगी, प्रधानमंत्री जो है पूर्ण कर जाएगी और हर देशवासी क्या विदेश में भी जो भारतीय रहते हैं आज बहुत प्रसन्न है और अयोध्या आने के लिए सब ललायत हो रहे हैं।
हाँ। कितनी कितनी उम्र है आपकी प्रकाश जी?
मेरी उम्र अभी कुछ नहीं, बहुत मामूली उम्र है।
आप भी बाल्यकाल में ही हैं क्या?
वैसे वैसे 80 साल की उम्र चल रही है।
<laughs> तो देखिए, ये चेहरे पर जो खुशी है और आंखों में जो आंसू है, ये दोनों दो बातें कहते हैं। आंसू उस पश्चाताप के हैं जो इतने सालों तक प्रभु श्री राम अपने घर में नहीं विराज पाए थे, और खुशी इस बात की है कि आज आखिरकार तमाम संघर्षों के बाद भी प्रभु श्री राम अपने घर में पहुंच गए हैं। 22 तारीख को गर्भगृह में उनकी प्रतिमा स्थापित हो जाएगी और प्राण प्रतिष्ठा भी हो जाएगी।